सो हाय हेलो नमस्कार दोस्तों, IBPS clerical examination वो स्टार्ट हो चुका है, पहला शिफ्ट खत्म हो गया है, रिव्यूज भी आ चुका है, second shift I think by the way अभी खत्म हो भी जाएगा। तो ये वीडियो अगर आप देख पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। और कल जो भी बच्चे हैं जो एग्जामिनेशन देंगे, थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट वालों के लिए मैं इतना बताना चाहता हूँ, यानी आज के थर्ड फोर्थ और कल वालों के लिए भी ये बताना चाहता हूँ, जो सीक्वेंस ऑफ आपका सेक्शन है वो रीजनिंग है, मैथ्स है और इंग्लिश है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि सेक्शन यही है, इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, ये होता है, राइट, सारे एग्जाम्स में होता है और ये शायद आप भी फेस कर सकते हैं। दोनों में से अगर कोई भी सेक्शन यानी रीजनिंग और मैथ्स टफ आ जाता है, लेट से रीजनिंग आ जाता है, रीजनिंग में बस आपने पंद्रह बनाया, मैथ्स ठीक है, ठीक ठाक है, बीस हो गया, थर्टी फाइव हो गया, आपको लगता है कि दो सेक्शन सिर्फ थर्टी फाइव है, बाकी तो मेरे को एनी हाउ मेरे को इंग्लिश में ही मेकअप करना पड़ेगा, तो इंसान वहां पे इंग्लिश में थर्टी टू थर्टी जानबूझ के कर देता है सब, यानी गेस वर्क लगा देता है, उसको बस अटेम्प्ट्स बढ़ाना है, राइट, ये होता है। और आप इस चक्कर में मत जाइए, जितना बनता है उतना ही बनाइए। रीजनिंग अगर आपसे पंद्रह भी बन रहा है, मैथ्स आपसे बीस बन रहा है, इंग्लिश आपसे आपको बीस भी बन रहा है, बनाइए उतना। आप अननेसेसरी देखिए नेगेटिव मार्किंग है और शिफ्ट्स अगर टफ आएगा, क्योंकि आपको लगता है कि रीजनिंग टफ है तो सार, सभी लोगों के लिए टफ होगा, तो आप जबरदस्ती का जो अटेम्प्ट है इंग्लिश में उसको मेकअप ना करें। इंसान रीजनिंग और मैथ्स में खींचा तना करके नहीं कर सकता है, वो अगर जबरदस्ती का अटेम्प्ट करेगा तो फिर वो इंग्लिश में ही करेगा और वही चक्रव्यूह है, वहीं पे फंस जाओगे। ये वीडियो जो है आपको बस आगाह करने के लिए, बाकी टोटल सारे शिफ्ट्स का एनालिसिस मैं आपको शाम को दूंगा। एग्जैक्ट आपको साढ़े छह बजे इसी चैनल पे मिल जाएगा कि आज दिन भर का क्या प्रक्रिया रहा। तब तक के लिए आप इस चैनल पे जुड़े रहिए, बने रहिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब बिल्कुल करिएगा। नमस्कार।